दोस्तों, आज की इस क्लास में मैं आपको 10 बेहद काम के English के sentences सिखाऊंगा जो आप अपनी डेली लाइफ में या तो बोलना जानते नहीं होंगे, और अगर बोलते होंगे तो उसमें कोई ना कोई गलती जरूर होती होगी। जरा चेक कर लेना पूरी वीडियो में, आप कहीं गलत तो नहीं बोलते। बहुत काम के छोटे छोटे sentences से शुरुआत करते हैं। पहला सुनिए, कहां थे आप? अब देखिए, कोई भी जब हमें बड़ी देर बाद दिखाई दे जिसे हम ढूंढ रहे हो या इंतजार कर रहे हो, तो हम कहते हैं कहां थे आप, हैं कहां, या तुम, वैसे आप बोले तो ज्यादा बेहतर है, कहां थे भाई तुम, है ना, या कहां था तू, कुछ भी कह लीजिए। तो अब इसे आप English में कैसे बोलते थे? इसे आप ऐसे बोलते थे पहले, where were you, where were you, यही तो बोलते थे, वेयर वर यू, है ना। बट देखिए ये बहुत ही इनफॉर्मल गलत तरीका है, वेयर वर यू नहीं। अब देखिए सही तरीका देखिए, कहां थे आप, इसे आप इस तरीके से बोल सकते हैं। मैं थोड़ी सी इंक मोटी कर लेता हूं ताकि जरा मजा आए लिखने में भी। सो, इसे आप बोलेंगे where have you been, where have you been, ये ऐसे। सो नेक्स्ट टाइम आप किसी को तलाश रहे हो और वो अचानक फिर आपके सामने आ जाए, फिर आप कहिए वेयर हैव यू बीन, कहां थे। सो ये है तरीका, है ना। मैंने कहा था ना कुछ ना कुछ गलती होगी तो दूर कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट वाला देखिए। अगला वाला आता है, आप कब आए? अच्छा मुझे तो अभी दिखा, आप आए कब? अब ये देखिए यहां पे बहुत सारे लोग बहुत बड़ी बड़ी गलती करते हैं, सुनिएगा गौर से और बड़े ध्यान से। देखिए इसको हम English में बोलते हैं व्हेन डिड यू कम, आप कब आए, है ना। हम English में यही तो बोलते हैं, क्या, व्हेन डिड यू कम. अब देखिए इस सेंटेंस को अगर थोड़ा सा एनालाइज किया जाए तो इसमें डिड का प्रयोग हुआ है। डिड बोले तो पास्ट इंडेफिनिट टेंस, पास्ट बोले तो पास्ट मतलब पुरानी बात। अब बात तो अभी की हो रही है, आप कब आए अभी, है ना। और हम पास्ट का सेंटेंस क्यों बना रहे हैं? क्योंकि यहां पर आ की एक ही आवाज आ रही है और सीखा यही है टेंस में कि आई एक ही आवाज आए तो डिड लगा देना। वो ठीक था अपनी जगह जब पुरानी English सीख रहे थे, यानी कि जब बच्चे थे। Now you are adult, now you are expert in English, आपको आप समझदार होना चाहिए। You are talking about present, आप प्रेजेंट की बात करें, not talking about past. So इसको बेहतर तरीके से ऐसे बनाएंगे, आप कब आए, व्हेन हैव यू कम। ध्यान देंगे बच्चों सभी लोग, when have you come, when have you come, आप कब आए थे? कम थर्ड फॉर्म है, वो कम की थर्ड फॉर्म कम ही होती तो नजर नहीं आ रही है। When have you come? I have come um, just right now, मैं अभी अभी आया हूं बस, है ना। तो इस तरीके से बोलिए। सो ये ध्यान रखिए, आप कब आए, when have you come. आगे बढ़ते हैं, इसके बाद आता है आपको क्या हुआ, क्या बात हो गई। अब देखिए यहां पे बहुत सारे लोग इसे ऐसे बनाएंगे, व्हाट हैपेंड टू यू, यही तो बनाएंगे आप। व्हाट, भाई ध्यान से देखेंगे आपको क्या हुआ, what happened, happened to you, ये बनाएंगे ना। तो देखिए इसकी सिचुएशन बता देता हूं। व्हाट हैपेंड टू यू, इसे हम तब इस्तेमाल करते हैं जब आज सामने वाला किसी पेन में हो, किसी दर्द में हो, किसी परेशानी में। व्हाट हैपेंड टू यू, लाइक वो रो रही है साइड में, तो मैं बोलूंगा व्हाट हैपेंड टू यू, क्या हुआ, है ना। या फिर वो अपसेट अपसेट सा खड़ा है, अरे Rohit what happened to you, क्या हुआ यार।
ठीक है, लेकिन जब कोई मतलब जो है क्या नाम है, कोई उल्टे सीधे काम करने लगे तो हम उसे कहते हैं क्या हो गया तुझे, क्या हुआ, ये क्या कर रहा है, या कोई गुस्से में आ जाए, तब देखिए इसे English में इस तरीके से नहीं बोलेंगे, तब हम इसे English में ऐसे बोलेंगे what's wrong with you, what's wrong with you. यहां देखिए मैं ये यू अलग कलर में लिख रहा हूं, इसे गौर कीजिएगा। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि इसे आप रिप्लेस कर सकते हैं। जैसे कि मैंने कहा तुम्हें या आपको या तुझे क्या हुआ, तो यू, किसी और को नाम लेकर बोलिए, रोहित को क्या हुआ, व्हाट्स रॉन्ग विद रोहित, मुझे क्या हुआ, व्हाट्स रॉन्ग विद मी, उसे क्या हुआ, व्हाट्स रॉन्ग विद हिम, सचिन को क्या हुआ, व्हाट्स रॉन्ग विद सचिन। तो आप अलग अलग तरीकों से इसे निकाल सकते हैं, व्हाट्स रॉन्ग विद, ठीक है। चलिए अब आगे ऐसे बोलिएगा और बहुत ही मजेदार तरीका और बहुत ही एक्सपर्ट वाला तरीका लगेगा। दोस्तों इसके बाद आता है सुना आपने, सुना आपने कि वो जो है क्या नाम है उसके साथ ऐसा हो गया, सुना आपने। देखिए यहां पे बहुत सारे लोग बोलेंगे did you listen, did you listen, L I S T N, did you listen, जबकि ये बिल्कुल रॉन्ग तरीका है, ये गलत है, did you listen नहीं। जब कोई बात कोई सुनाई जाती है यानी सुनाई देती है, कोई उड़ी उड़ी खबर है, पहली बात तो वहां हेयर का प्रयोग करेंगे। दूसरी चीज, क्योंकि अभी फिर से वो प्रेजेंट की बात कर रहा है, आपने सुनी है, सुन रखी है ये बात है, है ना, तो डिड का प्रयोग नहीं करेंगे, इसे बेहतर तरीके से बनाएंगे, have you heard, have you heard, ऐसे, है ना। सचिन के बारे में सुना आपने, have you heard about Sachin, ठीक है, इस गाने के बारे में सुना आपने, have you heard about this song, वो फिल्म के बारे में सुना आपने, have you heard about that movie. तो इस तरीके से, तो ये बहुत काम आने वाली चीज है और इसको बड़े ही गौर से देखिएगा और यहां पे जो सेंटेंस है उसे स्ट्रक्चर को सही कीजिएगा अपने। दोस्तों आगे बढ़ते हैं, अगला वाला आता है आज क्या पकाऊं, आज क्या पकाऊं। देखिए यहां पे बहुत सारे लोग इसको बोलेंगे what to cook today, what, यार इसको भी मैं ना लाल रंग में रख देता हूं, मैं बार बार यही वाला उठा लेता हूं, I am sorry to interrupt you, इसे भी थोड़ा सा कर लेते हैं, मुझे सीधे पेन से लिखने की आदत है ना। सो यहां पे लिख लेते हैं what to cook, what to cook, यही बोलेंगे ना हम लोग, जबकि ये इनफॉर्मल वे में आ जाता है, बहुत ही गलत तरीके से आता है, बट काम चलाओ बोलेंगे, मैं ये भी पूरा गलत नहीं बोलूंगा। Like if you have no option, आपको कुछ याद नहीं आ रहा है, you can say what to cook, क्या पकाएं। बट द करेक्ट वे कि एक अच्छे एक्सपर्ट English स्पीकर के लिए कैसे होगा, इसमें शैल या शुड का प्रयोग करेंगे, वो डिपेंड करता है कि सलाह मांग रहे हैं या बोल रहे हैं। शुड का मैं प्रयोग करता हूं किसी से मैं एडवाइस मांग रहा हूं। सो, आज क्या पकाऊं, what should I, what should I cook today, cook today, ऐसे ही बनेगा। अब देखिए इसमें कहीं भी मैं नहीं लिखा था फिर भी आई आया, क्योंकि यहां पर हर एक चीज को एक्सप्लेन अच्छे से किया, हर एक चीज का जो है सही इस्तेमाल किया। What should I cook today, आज क्या सिखाऊं, what should I teach you today.
आज क्या बोलूं, what should I speak today, तो ऐसे आप बोलिए। आई की जगह आप रिप्लेस कर सकते हैं हमको लेकर, हाँ, हम आज क्या पकाएं, what what should we cook today, ऐसे। इसके बाद दोस्तों आगे बढ़ते हैं, अगला आ जाता है ज्यादा बनो मत। देखिए ये भी हम गुस्से में बच्चों को बोल देते हैं घर में या, या अपने दोस्तों को, यार ज्यादा बन मत, अपना फोन दिखा दे, आईफोन लेके यार दिखा नहीं रहा, ज्यादा ज्यादा ही बन रहा है ना, ज्यादा बनो मत, ज्यादा इतराओ मत, इसे बोलते हैं। तो सुनिए इसको तरीके से कैसे बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे don't act, don't act so, don't act so pricey, don't act so pricey. ये हो गया। ये मैंने पहले अभी अपनी कई बार वीडियोस में बताया है कि जब भी कहते हैं भाव मत खाओ, ज्यादा बनो मत, ज्यादा इतराओ मत, then we say don't act so pricey. तो इसे भी आप अपनी डेली लाइफ में बोलते होंगे, याद रखिएगा। दोस्तों इसके बाद आता है ये चल क्या रहा है, ये चल क्या रहा है, है ना। देखिए यहां पे आप इसे अक्सर ऐसे बनाते होंगे, व्हाट्स गोइंग ऑन here. ये तरीका बिल्कुल सही है, बट इसमें एक छोटी सी चीज है। जब आप खुशी के भाव में कहते हैं, खुशी के भाव में कहते हैं, मुस्कुरा कर पूछते हो क्या चल रहा है आजकल, व्हाट्स गोइंग ऑन here, अरे यार ओ या तो खाना बन रहा है, तब आप ये बोलेंगे। लेकिन अगर आप गुस्से में चल क्या रहा है यहाँ पे, है इतना फैलावा और इतना सब कुछ, क्या चल रहा है ये यहाँ पे, तो आप ऐसी कंडीशन में भाई हो जाते हो गुस्से के मूड में, गुस्से के मूड में। सो ऐसी कंडीशन में आप बोलेंगे what the hell, what the hell is going here, what the hell is going on here, going on here, या गोइंग here भी कर सकते हो, what the hell is going here, या गोइंग ऑन here, चल क्या रहा है। सो ऐसे ही यूज करेंगे, what the hell is going on here, यहां चल क्या रहा है, गुस्से वाला, प्यार वाला, गुस्से वाला, तो दो अलग अलग चीजें हो जाती हैं, ये ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला वाला आ जाता है भाड़ में जाए मोबाइल, ऐसे बोल देते हैं भाड़ में जाए ये चीज, भाड़ में जाए तू, भाड़ में जाए वो। सो, अब इसे कैसे बोलेंगे, इसे गो टू हेल बोल देते हैं ना, go to hell mobile, go to hell, वो गो टू हेल यहां ऐड नहीं होगा। यहां देखिए, यहां पर हम बोलेंगे हेल विद, हेल विद, है ना, हेल विद। अब हेल विद के बाद हर एक उस चीज का नाम लगा देंगे जिसे आप भाड़ में भेजना चाहते हैं। सो, मोबाइल को बोल रहे हैं आप तो द मोबाइल लिख दीजिए, हेल विद द मोबाइल, है ना, भाड़ में जा तू, हेल विद यू, भाड़ में जाइए TV, hell with the TV. So ऐसे बोलिए। सो ये तरीका है, इसे भी रट लीजिए, बहुत काम की चीज है। दोस्तों अब जल्दी जल्दी आगे बढ़ते हैं और होमवर्क की तरफ बढ़ेंगे। मैं कहीं आया हुआ हूं, इसे भी आप बोलते हैं अक्सर, हाँ जी हेलो, अब ऐसा बाद में बात करूंगा, मैं कहीं आया हुआ हूं अभी, अभी मैं बिजी हूं, ऐसे हम बोल देते हैं। कहीं मेहमानदारी में जाते हैं या आप कहीं जो है क्या नाम है कहीं और जाते हैं, इसे आप दो तरीके से बोल सकते हैं। या तो आप इसे बोल सकते हैं I have visited somewhere, I have visited somewhere, मैं कहीं पर पहुँचा हुआ हूँ, कहीं पर हूँ। या आप बोल सकते हैं I am busy, I am busy somewhere, कहीं पर मैं बिजी हूँ, बाद में बात करता हूँ, ठीक है ना। या और भी कई और तरीके हो सकते हैं। क्या तरीके हो सकते हैं, यही आज का होमवर्क है, क्योंकि मैंने आपको ये बहुत बेसिक तरीके समझाया है। मैं देखना चाहता हूँ आप में से कितने लोगों को ये हार्ड में आता है, मुश्किल में आता है। तो आज का जो होमवर्क है वो दोस्तों यही है कि इस सेंटेंस की क्या English हो सकती है। मैं कहीं आया हुआ हूँ, सिचुएशन बता देता हूँ। मैं अपने मामा के घर गया, मुझे फोन आया किसी स्टूडेंट का, सर वो टेंस बता देना जरा फोन पे। बेटा मैं कहीं आया हुआ हूँ, बाद में बताऊंगा। तो मुझे ऐसे बोलना है मैं कहीं आया हुआ हूँ, कैसे बोलेंगे, आंसर करिए, मतलब यहाँ नहीं लिखिए, कमेंट सेक्शन में जाकर लिखिए, और मैं आपके आंसर का वेट करूँगा। जरूर करना, दिल से करना, और जरूर, ठीक है, याद से करके दिखाना यार। और दोस्तों आप घर बैठे ऑर्डर कर सकते हैं मेरी किताब जो है, और ये अमेजॉन फ्लिपकार्ट पर अवेलेबल है, या डाउनलोड कर सकते हैं मेरा एप्लीकेशन ग्रामर वाला, जहाँ फ्री में डेली बहुत सारी अपडेट्स मिलती हैं और वोकैबुलरी याद करने का एक अच्छा सोर्स हो सकता है और बहुत सारी चीज़ सीखने को मिलेंगी। डाउनलोड कर लीजिए, दोनों का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अब जाओ इस वीडियो को सबके साथ शेयर करना, जाते जाते एक प्यारा सा लाइक देकर जाना।